हाय फ्रेंड्स, आज मैं कंपेयर करने वाला हूं iQOO Z9x जो कि आपको देखने को मिलेगा 15,999 का। इसका 8 and 128 GB variant versus compare है Realme Narzo 70 turbo, ये आपको देखने को मिलेगा 16,999 का 6 128 GB variant. वैसे अगर आप कार्ड ऑफर किसी में भी लगा रहे हैं तो ये आपको और कम प्राइस पे देखने को मिल जाएगा। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. तो बात करते हैं सबसे पहले जनरल चीज़ों की। तो यहाँ पे जो टर्बो अनाउंस किया गया है अभी जल्दी सितंबर 2024 में, दोनों में एंड्रॉइड 14 आएगा एंड दोनों में अपना अपना कस्टम ओएस आता है। iQOO में फन टच ओएस मिलेगा, जबकि Narzo 70 turbo में Realme UI 5.0 मिलता है। सीपीयू वाले पार्ट को देखा जाए तो सीपीयू आर्किटेक्चर में Snapdragon 6 Gen 1 आता है iQOO Z9x में, जिसमें 4 परफॉर्मेंस कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कॉर्टेक्स A78 होंगे and 4 battery efficiency core 1.8 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 होंगे। वहीं पे जो लेटेस्ट Realme Narzo 70 turbo आया है, इसमें मिलता है Dimensity 7300 Energy. ये 7300 को थोड़ा ट्विक करके इन्होंने 7300 एनर्जी नाम रखा है। इसमें आपको मिलेगा 4 परफॉर्मेंस कोर 2.5 गीगाहर्ट्ज़ पे clock Cortex A78 and 4 battery efficiency core 2 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डायमेंसिटी की जो फ्रीक्वेंसी है वो बेटर है 6 Gen 1 के कंपेयर में। तो यहाँ पे single core and multi core performance number थोड़ा बेटर शो होगा। एंड एक बार सीपीयू फ्रीक्वेंसी को आप फिर से देखिए तो Snapdragon 6 Gen 1 जो कि 2200 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक रहता है एंड जो Dimensity 7300 एनर्जी है वो 2500 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक रहता है। वहीं पे सीपीयू फैब्रिकेशन की बात की जाए तो Snapdragon 6 Gen 1 ये 4 नैनोमीटर सैमसंग बेस्ड वाला प्रोसेसर है, जबकि जो डायमेंसिटी है वो 4 नैनोमीटर TSMC based वाला प्रोसेसर है। तो ज़्यादा बेटर यहाँ पे आपको जो थ्रॉटलिंग मैनेजमेंट दिखाएगा वो है डायमेंसिटी। नेक्स्ट देखा जाए यहाँ पे रैम टाइप को, तो रैम टाइप वही 8 एंड 6 को मैंने लिया है। दोनों में आपको LPDDR4X का रैम टाइप देखने को मिलेगा। रैम फ्रीक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज की होगी। स्टोरेज वेरिएंट जो है यहाँ पे 128 GB का मैंने लिया है, लेकिन अगर आप स्टोरेज टाइप को देखेंगे तो Realme Narzo Turbo जो है वो UFS 3.1 को सपोर्ट कर सकता है, जिसकी read and write speed better रहती है UFS 2.2 के कंपेयर में, जो कि iQOO Z9x में आता है। एंड एक्सटर्नल भी आप जा सकते हैं 1 टेराबाइट तक, लेकिन उसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है Narzo 70 turbo में, तो आप एक सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड ही लगा सकते हैं। बात की जाए आप यहाँ पे ग्राफिक्स वाले पार्ट की, तो ग्राफिक्स में आपको मिलेगा iQOO Z9x में Adreno 710, जिसका आर्किटेक्चर Adreno 700 होगा। वहीं पे जो Realme Narzo 70 turbo है इसमें मिलता है Mali G615 MP2, जिसका आर्किटेक्चर वॉरहोल जनरेशन 4 है। एंड जीपीयू फ्रीक्वेंसी की बात किया तो iQOO Z9x 676 megahertz पे क्लॉक रहेगा and Realme Narzo 70 turbo ये आपको 900 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक देखने को मिल सकता है।
अब बात करते हैं यहाँ पे अब गेमिंग की, तो सबसे पहले देखा जाए फ्री फायर मैक्स को, यहाँ पे जो Snapdragon 6 Gen 1 मतलब iQOO Z9x का है उसमें आपको मिलेगा मैक्सिमम 60 FPS का सपोर्ट एंड मैक्सिमम ग्राफिक्स की बात की जाए तो उसमें मिलेगा मैक्स के साथ हाई का सपोर्ट। जबकि वहीं Dimensity 7300 energy Realme Narzo 70 turbo पे आता है, इसमें आपको सपोर्ट मिलेगा 90 FPS का एंड मैक्सिमम ग्राफिक्स मैक्स के साथ हाई का सपोर्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखा जाए बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया को, तो यहाँ पे भी वही रहेगा कि iQOO Z9x ये 40 FPS को सपोर्ट करता है एंड जो मैक्सिमम ग्राफिक्स है वो HD के साथ हाई का सपोर्ट करता है। जबकि यहाँ पे जो Dimensity 7300 energy है इसमें सपोर्ट मिलेगा 90 FPS का एंड मैक्सिमम ग्राफिक सपोर्ट रहता है अल्ट्रा HDR के साथ अल्ट्रा का। नेक्स्ट अब देखा जाए कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल को, तो कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में iQOO Z9x support करता है 60 FPS। वहीं पे जो ग्राफिक सपोर्ट है इसका हाई के साथ मैक्स का मैक्सिमम पॉसिबल ग्राफिक सपोर्ट है एंड जो Dimensity 7300 energy है इसमें भी आपको 90 FPS का सपोर्ट मिलेगा। मतलब कि free fire max, battle ground और कॉल ऑफ ड्यूटी सब में 90 FPS unlock मिलता है, बट इतनी अच्छी परफॉर्मेंस 90 FPS पे स्टेबल नहीं बनी रह पाती है। एंड जो मैक्सिमम ग्राफिक सपोर्ट है वो है वेरी हाई के साथ वेरी हाई का। बेंचमार्क स्कोर को देखा जाए तो geekbench single core performance test में यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन स्कोर करेगा 943 एंड डायमेंसिटी का स्कोर आएगा 1043, बिकॉज यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है वो बेटर है 300 मेगाहर्ट्ज से। And overall multi core performance में भी देखेंगे तो 6 Gen 1 2748 का स्कोर करेगा एंड Dimensity 7300 energy 3000 का स्कोर करेगा। मतलब थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस शो हो रहा है क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी बेटर थी। लेकिन अगर आप antutu बेंचमार्क नंबर को देखेंगे तो antutu बेंचमार्क नंबर में काफी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। Snapdragon 6 Gen 1 जो कि स्कोर करता है 5,52,000, जिसका जीपीयू स्कोर 94,000 का ही रहता है, एड्रेनो 710 आता है इसमें। वहीं पे Dimensity 7300 energy score करता है 7,49,000 एंड इसका जो जीपीयू स्कोर है वो 1,51,000, मतलब antutu स्कोर के साथ यहाँ पे गेम प्ले किया गया है, एनर्जी नाम लगाया गया है, तो यहाँ पे परफॉर्मेंस थोड़ी सी अप की गई है। एंड थ्री बेंचमार्क स्कोर को देखा जाए तो थ्री बेंचमार्क स्कोर में 6 Gen 1 2367 का स्कोर करेगा एंड जो 7300 है ये 4000 क्लोज स्कोर करता है, मतलब गेमिंग काफी बेटर निकाल के दे सकता है 6 Gen 1 के कंपेयर में। डिस्प्ले वाले पार्ट को देखा जाए तो Narzo 70 turbo OLED display के साथ आता है, मतलब बेटर डिस्प्ले सपोर्ट मिलेगा। स्क्रीन साइज दोनों की ऑलमोस्ट सिमिलर रहती है, रेजोल्यूशन भी दोनों का सिमिलर है, एस्पेक्ट रेशियो 20:9 का दोनों का रहता है, pixel density and refresh rate भी दोनों का सिमिलर ही रहता है।
लेकिन डिज़ाइन अगर कंपेयर किया जाए तो डिज़ाइन कंपैरिजन में Narzo 70 turbo ज़्यादा बेटर है। यहाँ पे ये आपको जो है 7.6 mm के थिकनेस के साथ देखने को मिलेगा, जिसका वेट 185 ग्राम का होगा। बाकी जो iQOO Z9x है ये 7.99 mm के थिकनेस के साथ आता है एंड इसका वेट 200 ग्राम के क्लोज रहता है। लेकिन दोनों ही जो है वो प्लास्टिक पैनल के साथ आते हैं। iQOO में आपको दो कलर वेरिएंट देखने को मिलेगा एंड Narzo 70 turbo में थ्री कलर वेरिएंट देखने को मिलेगा, turbo yellow, turbo purple and turbo green. Camera की बात की जाए तो कैमरा में आपको दोनों में डुअल कैमरा सेटअप मिलता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, OIS नहीं होता है। Narzo 70 turbo सपोर्ट कर सकता है 4K at the rate thirty FPS, जबकि iQOO Z9x support कर सकता है full HD at the rate thirty FPS। Front camera की बात की जाए तो फ्रंट कैमरा सेटअप में Narzo 70 turbo 16 megapixel के साथ आता है, वहीं पे iQOO Z9x 8 megapixel के साथ आता है एंड दोनों ही जो फोन है वो full HD video at the rate thirty FPS पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। बैटरी को देखा जाए तो बैटरी कैपेसिटी यहाँ पे Narzo 70 turbo की होगी 5000 mAh की एंड iQOO की होगी 6000 mAh की। दोनों ही स्मार्टफोन जो है 44 एंड 45 वाट के चार्जिंग सपोर्ट के साथ आते हैं। कुछ कनेक्टिविटी वाले पार्ट को देखा जाए तो 5G सपोर्ट दोनों में मिलेगा। 4G सपोर्ट में LTE कैटेगरी 18 आता है iQOO Z9x में एंड Narzo 70 turbo में LTE कैटेगरी 21 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी भी यही रहेगी कि जो यहाँ पे Narzo 70 turbo इसमें 5.4 का सपोर्ट मिलता है, जबकि iQOO Z9x में 5.1। वाईफाई टेक्नोलॉजी भी Narzo 70 turbo की बेटर है, वाईफाई 6E को सपोर्ट करता है, जबकि जो iQOO Z9x है वाईफाई 5 को सपोर्ट करता है। एंड फाइनल फीचर्स की बात की जाए तो यहाँ पे Narzo 70 turbo में ऑन स्क्रीन सेंसर मिलता है, 3 पॉइंट mm का जैक भी मिलेगा, जायरोस्कोप सेंसर है, IR blaster and NFC नहीं मिलता है। जबकि iQOO Z9x में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा, ऑडियो जैक 3.5 mm का इनपुट मिल जाता है, जायरोस्कोप भी है एंड इसमें भी IR blaster and NFC नहीं मिलता है। ओवरऑल अगर आप कंक्लूड करके देखेंगे तो Narzo 70 turbo काफी बेटर स्पेक्स प्रोवाइड करता है इस प्राइस पॉइंट पे एंड गेमिंग परफॉर्मेंस भी काफी बेटर रहती है। तो आज का विनर हुआ Narzo 70 turbo। अगर आप इन दोनों स्मार्टफोन में से कोई भी स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो कमेंट में जरूर बताएगा कि आपको कैसी एक्सपीरियंस देखने को मिल रही है। और अगर बाई करने की सोच रहे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप उस लिंक के थ्रू बाई करेंगे तो उससे मेरी हेल्प होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.